नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil ngineering support. दोस्तों, अगर आप अपने लिए घर बनवा रहे हैं या फिर घर बनवाने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ कि अगर आप दो मंजिला घर बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपको किस तरह के फुटिंग देनी होगी। साथ ही साथ सरिये का डिटेल मैं आपको पूरी तरीके से इसमें बताने वाला हूँ कि लोहे का जो छड़ लगेगा वो कितना एम एम का लगेगा, साइज क्या होना चाहिए, हाइट क्या होना चाहिए, हर एक जानकारी आपको दो मंजिला अगर घर बनवाने वाले हैं तो फुटिंग यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आज आपको देने वाला हूँ। क्योंकि घर का नींव को अगर हम लोग मजबूत कर लेते हैं तो आगे चल कर के हम लोगों को कोई भी दिक्कत जो है वो नहीं होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, मैं अभी एक साइट पे ही हूँ, आप लोग जैसे वीडियो में देख पा रहे हैं यहाँ पे फुटिंग का काम अभी चल रहा है। दोस्तों, सबसे पहले तो दिक्कत आती है कि आप गड्ढा कितना खुदवाओगे, ठीक है। पहले मैं गड्ढे से ही स्टार्ट करता हूँ ताकि आपको स्टेप वाइज स्टेप हर चीज़ की जानकारी मिल जाए। दोस्तों, तौर पे जो दो मंजिला घर के लिए आप गड्ढा खुदवाएँगे वो होगा साढ़े तीन फीट से लेकर के चार फीट तक, उससे ज़्यादा आपको गड्ढे की ज़रूरत जो है वो नहीं है। अगर आप खुदवाते हैं तो वो वेस्ट ऑफ मनी है, मतलब पैसे की बर्बादी रहेगी। दोस्तों, साढ़े तीन से चार फीट लगभग आप मान सकते हैं एवरेज चार बाई चार का गड्ढा खुदवाएँगे, चार फीट उसको गड्ढा करेंगे। सरिया जो लगाएँगे ये बारह एम एम का सरिया इस्तेमाल हो रहा है, ये फ्लोर इसको ले जाने का प्लानिंग है। चार सरिया आपको बारह बारह एम एम का दिख रहा होगा। दोस्तों, उसके बाद बात आती है कि हमारे रिंग का साइज कितना होगा और हमारे पिलर का साइज कितना होगा। दोस्तों, ये जो आप रिंग देख रहे हैं, ये जो आप टाई देख रहे हैं, इसको टाई भी बोला जाता है। और ये देखिए, एक से दूसरे टाई की दूरी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि ये भी आपके स्ट्रेंथ को डिसाइड करता है। दोस्तों, पिलर का काम क्या होता है ये पहले मैं आपको बता दूं। जितने भी हमारे छत का लोड हो गया, हमारे बीम के लोड हैं, उस, उस सब जो है वो कॉलम के सहारे ही हमारे नीचे फुटिंग तक जाते हैं। तो कॉलम का मजबूत होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यही वो भार सहता है। ईंटें क्या है, ईंट तो अब जो है वो पर्दा के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, ईंट पे लोड तो आता ही नहीं है। अब तो पिलर और कॉलम के सहारे ही जो है वो घर बनते हैं। दोस्तों, एक स्टिरप यानी कि ये जो हमारा टाई है, रिंग है, एक रिंग से दूसरे रिंग की दूरी कम से कम छः इंच से लेकर के आठ इंच के बीच में रहना चाहिए। आठ इंच से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, छः इंच तक जो है वो चलता है। उससे कम अगर देते हैं तो वो पैसे की बर्बादी होती है। तो छः से आठ के बीच में रखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं रिंग में इस्तेमाल होने वाले सरिये का डिटेल मैं आपको दे दूं कि उसमें आठ एम एम का सरिया आप इस्तेमाल जो है वो करवा सकते हैं।
दोस्तों, फुटिंग का जैसे गड्ढा था वो मैंने बताया कि चार बाई चार का आपको खुदवाना है। रिंग से दूसरे रिंग की दूरी मैंने बता दी, आपको बारह एम एम का चार रॉड इस्तेमाल करना है। ये मैं आपको दो मंजिले के लिए बता रहा हूँ। तीन मंजिला, चार मंजिला, फिर ऊपर बढ़ते जाएंगे तो आपको रॉड और कॉलम की डिटेल जो है वो बदलती जाएगी। उसके लिए भी अगर आपको ज़रूरत है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर हमारे चैनल पे जाते हैं तो तीन तल्ला मकान के लिए जो कॉलम की ज़रूरत होती है उसका डिटेल भी हमारे चैनल पे मौजूद है, तो आप वहां से देख करके बहुत कुछ सीख सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके काम का होगा। तो फिर मिलते हैं बहुत जल्द एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।